लगता है कि अब जम्मू शहर में विकास होने जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि सरकार ने देर से ही सही पर जम्मू के विकास के बारे में सोचा तो सही। नमस्कार, मैं अनुराधा और आप देख रहे हैं the JK Pages. ऐसा लग रहा है कि जम्मू के लोगों का सपना पूरा होने जा रहा है, क्योंकि अब जम्मू के लोगों को आर्टिफिशियल लेक मिलने जा रही है। जब तवी नदी के किनारों को साबरमती की तर्ज पर विकसित किया जाएगा तो ये जम्मू शहर का सबसे सुंदर नज़ारा बन जाएगा, जो सबको अपनी ओर आकर्षित करेगा। लंबे समय से सिर्फ कागजों पर चल रही तवी रिवर की योजना को अब जमीनी स्तर पर उतारने का कार्य शुरू कर दिया गया है। गत दिनों उपराज्यपाल ने भी Tawi river front development project का नींव पत्थर रखा। आइए जानते हैं कि आखिर ये Tawi river front development project है क्या। इस प्रोजेक्ट में तवी रिवर के दोनों तरफ के किनारों को साबरमती के तर्ज पर विकसित किया जाएगा, जिस पर एक करोड़ रुपए खर्च होने का अनुमान लगाया जा रहा है। लाजमी है कि अगर रकम बड़ी है तो प्रोजेक्ट भी बड़ा ही होगा। दिल्ली की एक कंपनी द्वारा ये काम दोनों चरणों में पूरा किया जाएगा और इस प्रोजेक्ट को 18 महीने यानी कि जून 2023 तक पूरा किए जाने का लक्ष्य रखा गया है। वहीं जम्मू स्मार्ट सिटी लिमिटेड को इस कार्य को पूरा करवाने की जिम्मेदारी दी गई है। बता दें कि पहले चरण में भगवती नगर पुल से विक्रम चौक पुल तक तवी नदी के दोनों तरफ साढ़े तीन किलोमीटर के काम होंगे। इसमें साइकिलिंग ट्रैक, जॉगिंग ट्रैक, बैठने की जगह और अन्य सुविधा भी दी जाएगी। ये पूरा प्रोजेक्ट तीन सौ तिरपन कनाल जमीन पर बनाया जाएगा और दूसरे चरण में तवी ब्रिज विक्रम चौक से गुज्जर नगर पुल तक काम किया जाएगा। दूसरे चरण में फुटपाथ, सड़क कार्य, शॉपिंग सेंटर और अलग-अलग ब्लॉक बनाने का काम किया जाएगा। दो चरणों में बनने वाला ये प्रोजेक्ट बेहद खास होने वाला है। नदी के दोनों किनारों पर रास्तों का निर्माण, सैरगाह और नदी के बीचों बीच आर्टिफिशियल झील, वहीं किनारों को फूलों से भी सजाया जाएगा। वहीं पार्क, रेस्टोरेंट और अन्य सुविधा भी यहां प्रदान की जाएंगी। जम्मू कश्मीर अब अन्य राज्यों की तरह ही विकास की राह पर है और अब देखना ये होगा कि ये प्रोजेक्ट कब तक बनकर तैयार होगा। अगर ये प्रोजेक्ट जैसा कि दिखाया गया है, अगर वैसा ही बनता है तो वाकई जम्मू की तस्वीर बदल जाएगी।